हेलो दोस्तों, stock market STV के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Swing Trade Opportunity के इस वीडियो में आज हम तीन Stocks के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि उनमें कैसा मौका बन रहा है। दोस्तों, आपसे मेरा सिर्फ इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो आज का हमारा पहला स्टॉक PC Jewellers लिमिटेड है। ये 2515 करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक सोमवार 26 फरवरी 2024 को पचपन रुपए और पचपन पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई पैंसठ रुपए और पैंतालीस पैसे है और बावन वीक लो तेईस रुपए और पैंतीस पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में तिरपन रुपए के आसपास सपोर्ट लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला रेजिस्टेंस सत्तावन रुपए और बीस पैसे, इसका दूसरा रेजिस्टेंस उनसठ रुपए और सत्तर पैसे और इसका तीसरा रेजिस्टेंस पैंसठ रुपए और पैंतीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लेवल्स को भी टच करते हुए या इन लेवल्स से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला सपोर्ट होगा बावन रुपए और साठ पैसे, इसका दूसरा सपोर्ट होगा अड़तालीस रुपए और पांच पैसे और इसका तीसरा सपोर्ट होगा तैंतालीस रुपए और बीस पैसे। इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट सपोर्ट पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा दूसरा stock Star Health and Allied Insurance company limited है। ये बत्तीस हजार नौ सौ सत्तर करोड़ की मार्केट कैप वाली एक मिड कैप कंपनी है। ये स्टॉक सोमवार 26 फरवरी 2024 को पाँच सौ छिहत्तर रुपए और बीस पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई छह सौ पचहत्तर रुपए है और बावन वीक लो पाँच सौ सात रुपए और पचास पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में पाँच सौ चौवन रुपए के आसपास सपोर्ट लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला रेजिस्टेंस पाँच सौ बयासी रुपए और पैंतालीस पैसे, इसका दूसरा रेजिस्टेंस पाँच सौ पचानवे रुपए और साठ पैसे और इसका तीसरा रेजिस्टेंस छह सौ सोलह रुपए और पचासी पैसे।
अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लेवल्स को भी टच करते हुए या इन लेवल्स से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला सपोर्ट होगा पाँच सौ उनसठ रुपए और पचहत्तर पैसे, इसका दूसरा सपोर्ट होगा पाँच सौ छियालीस रुपए और पचपन पैसे और इसका तीसरा सपोर्ट होगा पाँच सौ बाईस रुपए और चालीस पैसे। इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट सपोर्ट पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा तीसरा स्टॉक Gujarat Fluorochemicals लिमिटेड है। ये उनतालीस हजार चार सौ चौवन करोड़ की मार्केट कैप वाली एक मिड कैप कंपनी है। ये स्टॉक सोमवार 26 फरवरी 2024 को तीन हजार छह सौ अट्ठानवे रुपए और 25 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर यह स्टॉक स्ट्रॉन्ग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई तीन हजार नौ सौ बीस रुपए है और बावन वीक लो दो हजार पाँच सौ सैंतीस रुपए है। स्टॉक ने हाल के दिनों में तीन हजार चार सौ छिहत्तर रुपए के आसपास सपोर्ट लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला रेजिस्टेंस तीन हजार सात सौ उनतालीस रुपए और पचपन पैसे, इसका दूसरा रेजिस्टेंस तीन हजार आठ सौ तेरह रुपए और बीस पैसे और इसका तीसरा रेजिस्टेंस तीन हजार नौ सौ तेईस रुपए और सत्तर पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लेवल्स को भी टच करते हुए या इन लेवल्स से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला सपोर्ट होगा तीन हजार पाँच सौ रुपए और पंद्रह पैसे, इसका दूसरा सपोर्ट होगा तीन हजार चार सौ बीस रुपए और पैंतीस पैसे और इसका तीसरा सपोर्ट होगा तीन हजार तीन सौ बाईस रुपए और पंद्रह पैसे। इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट सपोर्ट पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।